दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। प्यारे बच्चों, इस वीडियो में rashtriya means cum merit scholarship exam Hindi में बात करें तो राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा 2023-24 के लिए विज्ञान का मॉडल प्रश्न पत्र हल करेंगे। प्यारे बच्चों, ये मॉडल प्रश्न पत्र हमने लिया है मध्य प्रदेश NMMS एग्जाम 2018 की परीक्षा में आए हुए पेपर से। प्यारे बच्चों, आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, आपका जो NMMS एग्ज़ाम का सिलेबस है वो सेम पैटर्न पर होता है, तो आप सभी की परीक्षा में ये प्रश्न 100% आने के चांस हैं। तो आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए हुए जरूर देखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके इस मॉडल प्रश्न पत्र में रखे गए हैं। तो आइए देखते हैं, इक्यानवे नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। बर्फ़ के ग्लेशियर हमेशा पिघलना शुरू होते हैं। जो बर्फ़ के बड़े-बड़े पहाड़ होते हैं वो किस प्रकार से पिघलना शुरू होते हैं? ऊपरी सतह से, निचली सतह से, सभी सतह से एक साथ, या फिर बीच की सतह से। तो इसका बच्चों राइट आंसर क्या है? आप अगर आप इसको गेस कर पा रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में आंसर जरूर लिखें। तो बच्चों इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो ग्लेशियर होते हैं वो निचली सतह से आ, पिघलते हैं, इसीलिए जो है बड़े-बड़े बर्फ़ के पहाड़ जो है टूट कर फिसल जाते हैं, जिसको हिमस्खलन कहते हैं। जिस प्रकार से भूस्खलन होता है उसी प्रकार से हिमस्खलन हो जाता है। तो बी आंसर बिल्कुल जो है इसका राइट आंसर है। और इसके बाद है बानवे नंबर क्वेश्चन, और इसके लिए आपको कमेंट सेक्शन में आंसर लिखना है। बानवे नंबर क्वेश्चन कहता है कि ध्वनि का एक छोटा स्रोत वृत्ताकार मार्ग पर चित्रानुसार गति कर रहा है। यदि एक श्रोता बिंदु ओ पर बैठा हो तथा ए, बी व सी पर सुनाई पड़ने वाली आवृत्तियां वी वन, वी टू तथा वी थ्री हों, तो अब देखो यहाँ पर थोड़ा सा गौर करेंगे, ये आपका वृत्ताकार पथ है, मार्ग है, जिस पर एक छोटा सा स्रोत है जो गमन कर रहा है, गति कर रहा है। जैसे मान लो इसकी गति देखो इस प्रकार से है, आप देख पा रहे हैं तीर का निशान इस प्रकार से गति करता है। तो अब इसमें कह रहा है कि ए, बी व सी पर सुनाई पड़ने वाली आवृत्तियाँ, ए पर देखो वी वन आपकी आवृत्ति होगी और बी पर आपका वी टू होगा और सी पर वी थ्री होगा। तो कह रहा है कि सुनाई देने वाली आवृत्तियाँ जो होती हैं उनमें क्या संबंध होगा। तो इसका संबंध जो है आप देखिएगा अगले पेज में, इसमें किस प्रकार से संबंध होगा। तो इसका बच्चों राइट आंसर क्या है? तो इसका बच्चों राइट आंसर सी है। इसको हम अच्छे से आपको दिखा नहीं पा रहे हैं, लेकिन आप इसको समझिएगा, वीडियो को रोक करके देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि वी टू जो है बड़ा होगा वी थ्री से और वी थ्री बड़ा होगा वी वन से। ठीक, ये आपका संबंध निकल के आएगा। तो C option is the right answer. Next question है तिरानवे नंबर, एक प्रिज्म के लिए आपतित किरण एवं निर्गत किरण के बीच बनने वाले कोण को कहते हैं। तो ऑप्शन आपके पास बच्चों है आपतित कोण, परावर्तित कोण, अपवर्तित कोण या फिर विचलन कोण। तो एक मान लो कि प्रिज्म है और प्रिज्म के लिए बात करेंगे तो प्रिज्म में मान लो कि ये आपका आपतित किरण हुई और वो जब प्रिज्म से बाहर निकलेगी तो हल्का क्या हो जाएगी, तिरछा हो जाएगी, ठीक है। और जब तिरछा हो जाएगी तो यहाँ पर क्या होता है, ये कोण बनाता है और इस कोण को क्या कहते हैं, तो आपका होता है ये विचलन कोण। डी आंसर आपका राइट आंसर हो जाएगा, विचलन कोण कहा जाता है। ये प्रिज्म के लिए होता है केवल। चौरानवे नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्न में से कौन सा भाग आँख में प्रवेश होने वाले प्रकाश की मात्रा को सिकुड़ कर या फैल कर नियंत्रित करता है। तो इसका बच्चों राइट आंसर है परितारिका, जो आयरिस होता है वो ये काम करता है। पंचानवे नंबर क्वेश्चन कहता है कि प्रेरण द्वारा या प्रेरण विधि द्वारा किसी सुचा कुचालक के नज़दीक सिरे पर पैदा हुआ आवेश, ठीक, कैसा होगा। ऑप्शन कहता है कि समान तथा उसी प्रकृति का होता है, बी ऑप्शन है अधिक तथा विपरीत प्रकृति का होता है, और सी ऑप्शन है क्रम कम तथा विपरीत प्रकृति का होता है, और समान तथा विपरीत प्रकृति का होता है। तो इसका बच्चों राइट आंसर जो है वो डी ऑप्शन हो जाएगा आपका, समान तो होता है लेकिन विपरीत प्रकृति का होता है। तो D option is the right answer, आप इसको ध्यान रखिएगा। और छियानवे नंबर क्वेश्चन कहता है कि प्रतिरोध आर को किसी आदर्श बैटरी के साथ जोड़ा गया है, यदि प्रतिरोध का मान कम कर दिया जाए तो उसमें व्यय शक्ति क्या होगी, व्यय शक्ति में क्या होगा, बढ़ जाएगी, कम हो जाएगी, पहले बढ़ेगी बाद में कम हो जाएगी, या फिर उतनी ही रहेगी। तो इसका बच्चों मान सही हो जाएगा ए ऑप्शन, बढ़ जाएगी, ठीक। अगर प्रतिरोध का मान कम होगा तो शक्ति का मान जो होता है वो बढ़ जाता है। A option is the right answer. सत्तानवे नंबर क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं और इसका राइट आंसर क्या है आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखें। इसका देखो सत्तानवे नंबर प्रश्न के लिए कह रहा है कि नीचे दिए गए परिपथ के अनुसार बताएँ कि निम्न में से कौन सा कथन सही है। अब ये देखिए आप, एक परिपथ है, इसमें ये आपकी बैटरी लगी हुई है, ये आपकी क्या है, कुंजी है, और यहाँ पर आपकी कुंजी लगी हुई है, और यहाँ पर दो बल्ब लगा दिए गए हैं ए और बी। अब कहता है कि अगर ए जब स्विच एस खुला होगा तथा एस बंद होगा तब ए और बी जलेंगे, ए तथा बी जलेंगे। बी ऑप्शन कहता है कि जब स्विच एस वन खुला तथा एस टू बंद होगा तब ए जलेगा तथा बी नहीं जलेगा, ठीक। तो इसको आप ध्यान रखिए कि अगर एस वन को बंद कर देते हैं, अर्थात एस वन को यहाँ से मिला देते हैं, बंद करने का मतलब यहाँ से मिला देते हैं और इसको मतलब खुला छोड़ देते हैं, ठीक। तो आपका देखो यहाँ से पूरा कनेक्शन आपका बैटरी से हो जाएगा, तो दोनों बल्ब क्या हो जाएंगे, जल जाएंगे। तो A option is the right answer हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर है ए ऑप्शन।
इसके बाद है अट्ठानवे नंबर क्वेश्चन, चार बच्चों को लोटनिक, स्थैतिक तथा सर्पी घर्षण के कारण बलों का घटते क्रम में व्यवस्थित करने के लिए कहा गया, उसकी व्यवस्था नीचे दी गई है, सही व्यवस्था का चयन कीजिए। तो इसमें आपको इसको लगाना है कैसे, घटते हुए क्रम में, यानी सबसे ज़्यादा घर्षण बल किसमें होगा, ठीक है। तो इसमें आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा बच्चों, लोटनिक घर्षण और उसके बाद सर्पी घर्षण और उसके बाद जो है स्थैतिक घर्षण। यानी लोटनिक घर्षण बल जो होता है वो सबसे ज़्यादा होता है और सर्पी घर्षण उससे कम होता है और स्थैतिक जो होता है वो सबसे कम होता है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन कहता है कि यदि उत्तल लेंस के ऊपर के आधे हिस्से को काले कागज़ से लपेट दिया जाए तो इससे बनने वाला प्रतिबिंब पर प्रभाव क्या होगा। अब आप लेंस देख पा रहे हैं, ये आपका लेंस है और कहता है कि अगर इसके आधे भाग पर जो है कागज़ लगा दिया जाए, अगर कागज़ लगा दिया जाए तो क्या प्रभाव पड़ेगा। तो इसमें प्रभाव यही पड़ेगा कि प्रतिबिंब की जो चमक होती है वो कम हो जाएगी। C option is the right answer हो जाएगा। इसको आप ध्यान रखिएगा, किसी भी जो है लेंस के ऊपर अगर आधे के ऊपर कागज़ लगा दिया जाए तो प्रतिबिंब की जो चमक होगी वो कम हो जाएगी, बाकी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। सौ नंबर क्वेश्चन कहता है कि जब किसी ड्रॉपर के चंचू यानी नोजल को पानी में रखकर इसके बल्ब को दबाते हैं तो ड्रॉपर की वायु बुलबुलों के साथ जो है ऊपर यानी बाहर निकल जाती है, निकलती हुई दिखाई देती है। बल्ब पर से दाब हटा लेने पर ड्रॉपर में पानी भर जाता है। ड्रॉपर में पानी के चढ़ने का कारण क्या है? मतलब कोई भी प्लास्टिक की चीज़ हो और उसको पानी में आप दबाइए तो उसमें क्या है, जो हवा होती है वो बाहर निकल जाती है और इसीलिए वो जो है बुलबुले उठते हैं। अगर उसके दबाव को छोड़ दिया जाए तो जो प्लास्टिक की चीज़ होती है वो क्या है, फूल जाती है। तो उसमें होता क्या है, जो बाहरी वायुमंडलीय दबाव है उसके कारण पानी उसमें दोबारा भर जाता है। तो सही आंसर आपका ए ऑप्शन हो जाएगा, वायुमंडलीय दबाव के कारण। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ एक नंबर, निम्न में से किस वाक ध्वनि की आवृत्ति न्यूनतम होने की संभावना है? तो इसमें आपको बच्चों सही ऑप्शन हो जाएगा सी ऑप्शन, पुरुष, क्योंकि पुरुषों की जो ध्वनि होती है वो मोटी होती है और मोटी ध्वनि का जो आवृत्ति होती है वो कम होती है और इसकी जो तारत्व होता है वो भी कम होता है। तो इसका C option is the right answer हो जाएगा। जो न्यूनतम जो आवृत्ति होगी वो आपकी पुरुष की आवाज़ में होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बाकी छोटी लड़की हो, लड़के और लड़की की जो आवाज़ होती है लगभग सेम होती है। और डी ऑप्शन आपका देखिएगा महिला दी गई है तो ये तीनों सेम हो जाएंगे, पुरुष अलग हो जाएगा, यानी पुरुष की मोटी आवाज़ होती है।
102 नंबर, समतल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब होता है। तो समतल दर्पण द्वारा बच्चों वास्तविक दर्पण के पीछे तथा बिंब के साइज का बराबर होता है, ठीक है। जो प्रतिबिंब बनता है उसके साइज के बराबर बनता है, वस्तु के बराबर बनता है। समतल दर्पण में ही आप लोग जो क्या है अपने आप को देखते हो, अपना चेहरा देखते हो। इसके बाद है प्रश्न संख्या 103, निम्न में से किसको पीट कर पतली चादर के रूप में परिवर्तित किया जाता है? तो ये जो सल्फर, फास्फोरस और ऑक्सीजन है ये अधातुएं हैं, और जिंक क्या है आपकी धातु है। तो धातु को पीट कर चादर बनाई जा सकती है क्योंकि धातुओं में ही आघातवर्धनीयता का गुण पाया जाता है, ठीक है। धातुओं को पीट कर चादर बनाने का जो गुण होता है वो आघातवर्धनीयता कहलाता है, जो कि जिंक में होता है। 104 नंबर प्रश्न है, निम्न निम्नलिखित में से कौन समांगी मिश्रण है? तो समांगी मिश्रण बच्चों होता है आपका सी ऑप्शन वायु। इसके बाद है पाँच नंबर क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जब एक लिटमस पेपर को अम्ल में डुबोते हैं तो उसके रंग में क्या बदलाव आता है? ए ऑप्शन है नीला रंग लाल में बदल जाता है, लाल रंग नीले में बदल जाता है, नीला रंग में कोई बदलाव नहीं होता, या लाल रंग में संतरी रंग में बदल जाता है। तो इसका बच्चों सही जवाब है जो भी अम्ल होते हैं वो लिटमस पेपर को यानी नीले लिटमस को लाल कर देते हैं। ए ऑप्शन सही हो जाएगा, नीले लिटमस को लाल करने का गुण अम्ल में पाया जाता है। इसके बाद है प्रश्न संख्या 106, इस बहुलक के रेशे पॉलीएमाइड से बनते हैं तथा यह पर्वतारोही रस्सी, सीट बेल्ट व जुराबे बनाने में प्रयुक्त होता है। यह है रेयान है, टेरिलीन है, नायलॉन है या फिर आपका पीवीसी है। तो इसका राइट आंसर क्या है आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में लिखें। तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा 106 नंबर नायलॉन। इसके बाद है 107 नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक नहीं है? अब इसमें बताना है कि यौगिक कौन सा नहीं है। तो चीनी, साधारण नमक, प्लास्टर ऑफ पेरिस, ये तीनों आपके क्या है यौगिक होते हैं। बट हीरा जो होता है आपका कार्बन का अपरूप एक तत्व होता है। D option is the right answer. Next question है 108 नंबर, कार्बन का कौन सा यौगिक प्रशीतक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो कार्बन का बच्चों जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है, सी ओ टू जो होता है, इसको प्रशीतक के रूप में प्रयोग करते हैं। 109 नंबर, ऐसे प्राकृतिक सूचक अम्ल और क्षार का चयन करो जो हमारे घरों की रसोइयों में उपयोग होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यानी प्राकृतिक सूचक के बारे में आपको बताना है। चाय पत्ती, सोडियम क्लोराइड, सोडियम कार्बोनेट या फिर हल्दी। तो हल्दी बच्चों होता है और इसको जो है अम्ल क्षार को पहचानने के लिए प्रयोग किया जाता है। और ऐसा ही इसको सूचक के रूप में प्रयोग करते हैं। जैसे आप अगर हल्दी में थोड़ा सा क्या मिला देंगे, निरमा पाउडर, जो डिटर डिटर्जेंट पाउडर होता है उसको अगर मिलाएंगे तो इसका रंग जो है लाल हो जाता है, ठीक। तो ये किस कारण होता है? क्योंकि वो क्षार होता है, भस्म होता है, इसलिए ये होता है। तो ये सूचक होता है हल्दी। 110 नंबर प्रश्न कहता है कि वह न्यूनतम ताप जिस पर कोई पदार्थ जलने लगता है वह कहलाता है। तो जिस ताप पर कोई पदार्थ जलता है उसका ज्वलन ताप कहलाता है। A option the right answer. क्वथनांक क्या होता है? जिस पर कोई द्रव पदार्थ उबलने लगता है तो उसका क्वथनांक होता है, और वह निश्चित ताप जिस पर कोई ठोस पदार्थ पिघल जाता है वो गलनांक होता है। तो ये सभी परिभाषाएं आपसे पूछी जा सकती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और डीजल व पेट्रोल के अपूर्ण दहन से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? Carbon monoxide. ध्यान रखिएगा, लकड़ी का जलना हो या फिर डीजल पेट्रोल का जलना हो, अगर अपूर्ण दहन होगा अर्थात आधा जला और आधा ऐसे रह गया तो जो धुआं निकलेगा वो आपका कार्बन मोनोऑक्साइड होगा। और B option the right answer. 112 number question, निम्न में से कौन सा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एक धातु का हो सकता है? अब आप इसको समझिएगा, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का धातु का हो सकता है, तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से उसके तत्व का नाम आप जान सकते हैं। तो इसमें देखो लिखा है दो आठ और पाँच, तो दो आठ दस, दस और पाँच पंद्रह, परमाणु क्रमांक पंद्रह बना और पंद्रह होता है फास्फोरस का, और फास्फोरस अधातु होता है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा, ये तो हो नहीं सकता है धातु। और ये सी ऑप्शन जो दिया गया है दो और छः, ये बच्चों होता है आठ होता है आपका ऑक्सीजन का, तो ऑक्सीजन तो नहीं होता है, ठीक, ये धातु होती है। और दो आठ चौदह ये आपका देखो सिलिकॉन का होता है, और सिलिकॉन एक अधातु होती है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा डी ऑप्शन, दो और आठ दस, दस और ग्यारह, तो ग्यारह परमाणु क्रमांक वाला तत्व होता है सोडियम एन ए, और एन ए होता है एक प्रकार से धातु। तो राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। इस प्रकार से आप सवाल को बनाएंगे। कार्बन का कौन सा अपरूप स्नेहक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो ये बच्चों होता है ग्रेफाइट। जो ग्रेफाइट होता है इसको स्नेहक के रूप में प्रयोग करते हैं, या फिर इसको जो पेंसिल के लीड होती है उसको बनाने में यूज करते हैं। 114 नंबर प्रश्न कहता है कि अंतः परजीवी कहाँ पाए जाते हैं? तो अंतः परजीवी बच्चों कहाँ पाए जाते हैं? मिट्टी में, वायु में, जल में या फिर जीवों के शरीर में। तो राइट आंसर बच्चों है इसका डी ऑप्शन, जीवों के शरीर में अंतः परजीवी पाए जाते हैं। 115 नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्न में से परजीवी का पौधा कौन सा है? परजीवी पौधा कौन सा है? ऐसा पौधा जो दूसरे पौधे से अपना भोजन प्राप्त करता है। तो आम, टमाटर, अमरबेल और आलू। तो राइट आंसर है बच्चों सी ऑप्शन, अमरबेल जो होता है ये आपका परजीवी पौधा होता है। 116 नंबर प्रश्न, मृत जीवी अपना भोजन कहाँ से लेते हैं? मृत जैविक पदार्थों से। तो ये ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। जो मृतोपजीवी होते हैं वो मृत जैविक पदार्थों से अपना भोजन ग्रहण करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन 117 नंबर, क्वाशरयोरकोर रोग का कारण क्या है? तो ये क्वेश्चन कई बार हमने आपको बताया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये होता है बच्चों प्रोटीन कुपोषण। ठीक, इसका कारण होता है प्रोटीन कुपोषण, अर्थात प्रोटीन की कमी से क्वाशरयोरकोर रोग हो जाता है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 118 नंबर, राइबोफ्लेविनोसिस रोग किस कारण से होता है? तो ये रोग बच्चों होता है विटामिन बी टू की कमी से, तो ये आपका C option is the right answer हो जाएगा, आप इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 19 नंबर, क्लोरोफिल में कौन सा धात्विक तत्व पाया जाता है? लोहा, मैग्नीशियम, मैंगनीज या फिर कार्बन। तो राइट आंसर है बी ऑप्शन, जो मैग्नीशियम होता है वो क्लोरोफिल में पाया जाता है। 120 नंबर प्रश्न कहता है कि श्वसन जड़ किस पौधे में पाई जाती है? तो श्वसन जड़ जो है किस पौधे में पाई जाती है? आम, पीपल, मैंग्रोव या फिर अमरबेल। तो इसमें सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। जो मैंग्रोव पौधे होते हैं इनकी जड़ों में श्वसन जड़ें पाई जाती हैं। ठीक, इसके बाद है इक्कीस नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन सा जड़ है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, एक प्रश्न आपका जरूर आएगा यहाँ से। आलू, प्याज, अदरक या फिर शलजम। तो आलू जो होता है बच्चों ये तना होता है, प्याज भी आपका तना है, अदरक आपका ध्यान रखिएगा ये भी आपका तना है, और शलजम जो है, शलजम हो गया, मूली हो गया और गाजर हो गया, ये जड़ें होती हैं। ठीक, इसको आप ध्यान रखिएगा। बाईस नंबर प्रश्न कहता है कि मानव शरीर में सबसे लंबी अस्थि कौन सी है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आपको पता भी होगा। ये होता है बच्चों फीमर, सबसे लंबी अस्थि मतलब सबसे लंबी हड्डी, तो ये आपका ये आप ए ऑप्शन हो जाएगा फीमर। और एक सौ तेईस नंबर क्वेश्चन, अनुकूलनशीलता का गुण किस में पाया जाता है? तो अनुकूलनशीलता मतलब अपने आप को अपने वातावरण से जो है अपने वातावरण के रूप में ढाल लेना अनुकूलन कहलाता है। तो ये क्या होता है? सजीवों में ये गुण पाया जाता है। ठीक, C option is the right answer हो जाएगा, सजीवों में अनुकूलनशीलता का गुण पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 124 नंबर, हमारे चारों ओर के परिवेश को क्या कहते हैं? तो हमारे चारों ओर के परिवेश को बच्चों पर्यावरण कहते हैं। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन 125 नंबर, पुरुषों में कौन से लिंग गुणसूत्र होते हैं? एक्स वाई, एक्स एक्स या फिर एक्स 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 या फिर वाई वाई वाई। तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा आपका एक्स वाई गुणसूत्र पुरुषों में पाए जाते हैं। अगर महिलाओं की बात करें तो इसमें आपका एक्स एक्स गुणसूत्र होते हैं। ध्यान रखिएगा, महिलाओं में एक्स एक्स गुणसूत्र और पुरुषों में एक्स वाई गुणसूत्र पाए जाते हैं। ठीक है, तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो ये रहे बच्चों पैंतीस प्रश्न जो विज्ञान से संबंधित थे और ये मॉडल प्रश्न पत्र में आए हुए प्रश्न आपको कैसे लगे। इसी प्रकार से और वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर लिखें और जो भी आपकी लाइव क्लासेज हैं उसको भी आप देखते रहें और इसके बाद जो PM YASASVI class होने जा रही है उसको भी आप ज़रूर देखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।